सुप्रभात सर्वे छात्राः। कक्षा अष्टम विषय Sanskrit नवदशः पाठः हट्टः भ्रमणम यानी बाजार, हट यानी बाजार, भ्रमण यानी घूमना, बाजार घूमना। बेटा ये अपना जो उन्नीस पार्ट है हट बाज हट भ्रमण वाला, बेटा उसका मैं यहाँ पर आपको गद्यांश बता रही हूँ, है ना। मैंने एक पैराग्राफ यहाँ पर लिखा हुआ है, उस पैराग्राफ को आपको पढ़ना है और इस गद्यांश के मैंने कुछ नीचे क्वेश्चन लिखे हुए हैं, उन प्रश्नों के उत्तर आपको इस गद्यांश में से ढूंढना है। तो बेटा एक बार मैं आपको एक गद्यांश पढ़ रही हूँ और समझा रही हूँ, इसको समझना है ना और पढ़ना, फिर अपन इसके प्रश्न उत्तर करेंगे, है ना बेटा। सबका ध्यान इधर देखना, मैं पढ़ रही हूँ। मम ग्रामस्य समीपे एव मेलखेड़ा नाम्नि ग्रामे प्रतिमंगलवासरे हट्टः भवति, है ना। मम यानी मेरा, मेरे ग्रामस्य ने मेरे गांव के समीप ने पास, मेरे गांव के पास मेलखेड़ा नाम नाम का गांव है जिसमें प्रति मंगलवार है ना, प्रति यानी हर, हर मंगलवार यानी मंगलवार को हट यानी बाजार होता है। तो बेटा समझ में आ गया कि मेरे गांव के पास मेलखेड़ा नाम का एक गांव है जहां प्रति मंगलवार यानी हर मंगलवार को बाजार होता है। ग्रामं परितः लघु लघु ग्रामाः सन्ति। ग्रामं परितः, परितः यानी चारों ओर, गांव के चारों ओर लघु लघु यानी छोटे छोटे, छोटे छोटे गांव होते हैं। तत्रत्यः ग्रामीणाः मित्रे परिवारैश्च सह हट्टदिने अत्र गच्छन्ति। तत्र यानी वहाँ के, वहाँ के ग्रामीण अपने मित्रों के मित्र और परिवार के सह यानी साथ, परिवार के साथ साथ बाजार वाले दिन यहाँ आते हैं। हट्ट स्थानम विस्तृतम रमणीयम चास्ति। हट यानी बाजार, बाजार का जो स्थान होता है वह विस्तृतम यानी बड़ा, रमणीय यानी सुंदर, है ना। हट का जो है स्थान जो है, बाजार का जो स्थान है बेटा वो बहुत बड़ा और सुंदर होता है। अस्मिन् हट्टे जम्बूः कदम्बः वटः पिप्पलस्य च वृक्षाः सन्ति। अस्मिन् यानी इस इस हट यानी बाजार, इस बाजार में जम्बू यानी जामुन, कदम, वट यानी बरगद और च यानी और पीपलस यानी पीपल के वृक्ष होते हैं। तो बेटा ये अपना पैराग्राफ था, मैंने आपको पढ़ दिया है और हिंदी में भी समझा दिया। बेटा अब नीचे प्रश्न लिखे हुए हैं, अपन उनको देखेंगे, है ना। प्रश्नों को देखना है अब आपको, है ना। पहला प्रश्न पढ़ रही हूँ बेटा मैं, ध्यान से देखना। पहला क्वेश्चन है आपका, है ना। पहला क्वेश्चन, कस्मिन ग्रामे हट्टः भवति, है ना। कस्मिन यानी कौन से, कौन से गांव में बाजार होता है। तो बेटा इसका उत्तर देखेंगे आप, पहली पंक्ति में ही लिखा हुआ है। कौन सा गांव का नाम है यहाँ पर? मेलखेड़ा, है ना। तो आपको क्या करना है यहाँ पर, किसको हटाना है बेटा इसमें से आपको? कस्मिन, ये कस्मिन लिखा हुआ है बेटा, इसको हटाना है और इसकी जगह आपको क्या लिखना है? मेलखेड़ा ग्रामे, मेल खेड़ा, है ना। तो यहाँ पर आपको क्या करना है बेटा, कस्मिन को हटाना और उसकी जगह क्या लिखना है? मेलखेड़ा। तो इसका उत्तर पूरा क्या हो जाएगा बेटा? मेलखेड़ा ग्रामे हट्टः भवति। तो ऐसे आपको बेटा आपको ये पूरा उत्तर लिखना है। दूसरा प्रश्न पढ़ेंगे बेटा, हट्टः कस्मिन दिवसे भवति। अब यहाँ दूसरे में पूछा है बाजार किस दिन लग होता है। तो अब यहाँ पर देखेंगे आप, ऊपर देखोगे प्रति मंगलवासरे, है ना। कौन से दिवस होता है बेटा? प्रति मंगलवासरे। तो यहाँ पर क्या करोगे बेटा आप, कस्मिन, ये जो कस्मिन दिया है इसको हटाओगे और यहाँ पर क्या लिख दोगे आप, प्रति मंगल, प्रति मंगल वासरे, है ना। तो यहाँ पर फिर उत्तर हो जाएगा अपना हट्टः प्रति मंगलवासरे दिवसे भवति, है ना। वासरे लिख दिया है अपन ने तो दिवस से भी आप हटा सकते हो। यदि आपको लिखना है तो प्रति मंगल लिखना और यदि दिवस से लिखना है तो आप ये दिवस भी इसमें से हटा सकते हो। मैंने वासरे लिख दिया है, समझ में आ गया। दूसरा उत्तर, यदि आप दिवस से लिखते हो बेटा तो प्रति मंगल लिखना फिर, है ना। और यदि अपन कश्मीर दिवस से हटा देते हैं तो उसका उत्तर हो जाएगा प्रति मंगल वासरे। आगे बेटा समझ में इसका उत्तर दूसरे वाले का, है ना। इसमें अपन ने वासरे जोड़ दिया है तो बेटा आप दिवस से मत लिखना फिर।
तीसरा क्वेश्चन है ना, तीसरा प्रश्न, ग्रामम परितः के सन्ति, यानी गांव के चारों ओर क्या होते हैं। तो बेटा अब यहाँ पर आपको क्या करना है, के को हटाना है। अब देखो यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, ये रहा ग्रामम परितः लघु लघु ग्रामः सन्ति। तो बेटा ये देखो यहाँ से आपको तीसरे का उत्तर लिखना है, ये यहाँ से ग्रामः सन्ति तक ये निशान लगा दिया है। ये कौन से का उत्तर है बेटा, ग का। तो ये ग का उत्तर मैंने यहाँ लिख दिया, ये वाला आपको उतारना है पूरा उत्तर। समझ में आ गया बेटा? चलिए क्वेश्चन नंबर चौथा, हट्ट स्थाने के के वृक्षाः सन्ति, यानी बाजार के स्थान पर कौन कौन से वृक्ष होते हैं। तो बेटा देखो एरा नीचे लिखा है, है ना, अस्मिन् हट्टे जम्बुः कदम्बः वटः पिप्पलस्य च वृक्षाः सन्ति। तो बेटा आपको यहाँ पर जो ये के के है इसको आपको हटाना है, यहाँ से के के हटाकर बेटा आपको ये चारों वृक्षों के नाम लिखना है। जम्बू, कदम, वटः, पिप्पलस्य च, है ना, फिर वृक्षाः सन्ति। तो समझ में आ गया बेटा आपको, ये घ वाले का उत्तर है। इसमें आपको के के को हटाना है और के के को हटाकर आपको इन चारों वृक्षों के नाम आपको यहाँ पर लिखना है। क्वेश्चन नंबर पांचवा पढ़ेंगे बेटा, देखना। क्वेश्चन नंबर पाँच, भवति इति पदस्य धातु लकारः पुरुषः वचनम च लिखत। अब बेटा देखना ये व्याकरण का क्वेश्चन अपना है ना, व्याकरण का है। तो इसमें भवती शब्द दिया है, इस भवती शब्द की अपनी को धातु लिखनी है, कौन सा लकार है, कौन सा पुरुष है और कौन सा वचन है। तो ये इसमें अपने को चार बातें लिखना है। तो इसका उत्तर बेटा मैं लिख रही हूँ, ध्यान से देखेंगे ना। पहले अपन ने शब्द लिख दिया भवती, है ना। अब पहले बेटा इसकी क्या पूछी अपने को, धातु। तो भवती शब्द की धातु क्या है बेटा, भूभव, भूभव। फिर क्या पूछा उन्होंने, लकार। फिर लकार लिखेंगे, कौन सा लकार है, लकार है बेटा, ती लगा हुआ है तो लट लकार वर्तमान काल, लट लकार। पुरुष कौन सा आएगा, ती लगा हुआ है तो कौन सा पुरुष में आता है बेटा, ती लगा है तो प्रथम पुरुष। फिर आखिरी में पूछा है वचनम, तो कौन से वचनम में आएगा बेटा, ये एक वचनम में आता है ती।
तो ये बेटा ये अपना उत्तर हो गया ये वाला, है ना, भवती शब्द का, है ना। तो धातु क्या हो गई बेटा इसकी? भू भव। लकार कौन सा हो गया? लट लकार। पुरुष कौन सा हो गया? प्रथम पुरुष। और वचनम कौन सा हो गया? एक वचनम। तो ये पूरा गद्यांश हो गया बेटा अपना। इसको आपको कॉपी में उतार लेना है, है ना। पहले गद्यांश उतारना, फिर एक क्वेश्चन लिखना, फिर उसका उत्तर लिखना, फिर दूसरा लिखना। इस प्रकार से एक एक क्वेश्चन और एक एक उत्तर लिखकर इसको गद्यांश को आपको कॉपी में लिखना है। समझ में आ गया बेटा? ओके।